जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि निर्जला एकादशी पर क्या दान करना चाहिए। साथ ही साथ अगर कुछ दान करे या ना करे, एक चीज़ ज़रूर निर्जला एकादशी पर दान करना चाहिए, बड़ा ही पुण्यकारी माना गया है। तो वो कौन सी एक चीज़ है जिसके बारे में हम जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करें। निर्जला एकादशी का व्रत ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष की ग्यारहवीं तिथि को किया जाता है। जो व्यक्ति इस व्रत को रखता है वह सूर्योदय से लेकर अगले दिन यानी द्वादशी तिथि के सूर्योदय तक पानी नहीं पीता। इसी कारण इसे निर्जला एकादशी के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि इस दिन भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा करने के साथ व्रत करने से लंबी उम्र के साथ मोक्ष की प्राप्ति होती है। वहीं एकादशी के दिन स्नान दान का भी अधिक महत्व है। वहीं एकादशी के दिन स्नान दान का भी अधिक महत्व है। शास्त्रों के अनुसार निर्जला एकादशी के दिन दान करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। चलिए जानते हैं कि इस दिन किन चीज़ों का दान करना चाहिए। निर्जला एकादशी के दिन आप जूते चप्पल का दान कर सकते हैं। मान्यता है कि निर्जला एकादशी के दिन जूते दान करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। जो व्यक्ति जूते का दान करता है वह सोने के विमान में बैठकर स्वर्ग जाता है। ध्यान रहे कि जूते पुराने ना हो। अन्न का दान, इस दिन जरूरतमंद को अपनी योग्यता के अनुसार चावल, दाल, आटा आदि का दान कर सकते हैं। इसके अलावा खरबूज, तरबूज, आम, ककड़ी, खीरा इत्यादि का दान भी शुभ साबित होता है। निर्जला एकादशी के दिन जरूरतमंदों को कपड़े या फिर बिस्तर का भी दान करना चाहिए। ध्यान रहे कि ये चीज़ें पुरानी ना हो। दोस्तों, इस दिन खुद प्यासे रहकर जरूरतमंद को जल या शरबत पिलाना सर्वोत्तम माना जाता है। इस दिन जल कुंभ का दान बहुत ही पुण्यकारी है। चलिए जानते हैं कि जल कुंभ का दान आपको कैसे करना है। जल कुंभ का दान करने के लिए एक मटका लेना है। मटका में शुद्ध जल भर लें। एक ढक्कन लेकर उसे चीनी से भरकर मटके को ढक दें। उसके ऊपर कोई भी मौसमी फल रख दें, जैसे आम, खरबूजा इत्यादि। एक पीला या लाल वस्त्र रख दें और दक्षिणा के रूप में कुछ रुपए जरूर रखें। और इसे आप एकादशी तिथि के दिन या द्वादशी तिथि को पारण से पहले दान कर देना चाहिए। अगर आपको मिट्टी का घड़ा ना मिले तो पीतल, तांबा किसी भी बर्तन में पानी या शरबत भरकर दान अवश्य करें।